असलालेकूम वीवर्स आई होफ आप सब लोग खेरियत से होंगे कम्प्लीट को सम्क कम्प्लीट कर चुके हैं और आप इस टाइम किसी भी तरह की वेबसाइट डिजाइन डिवेल्प करने के काभी है मैंने डिटेल के अंदर आपको बताया कि किस तरह से क्या चीज करनी है कि प्लाग इन होते हैं किस तरह से थीम काम करता है तमाम चीजे मैंने एक एक करके बेसिक से बेसिक चीज आप लोगों को समझाई है तो अब बार यह आ जाती है है question यहां पर यह आ जाता है कि हमने सीख तो लिया wordpress now what next हमें आगे क्या करना है अब हम किस तरह से इसको यूज करेंगे और obviously बात अगर आपने चीज सीखी है तो उसको यूज करते हुए आप उससे पैसे कमाना चाहेंगे और अपनी financial help करना चाहेंगे अपनी और कर सकते हैं यहां पर different multiple ways आ जाते हैं आप अपनी website बना के अपने services offer कर सकते हैं कि मैं website बना के दे सकता हूं राइट दूसरा option यह है कि आप कोई भी local company join कर सकते हैं जो के आप कि शहर के अंदर हो जो कि websites बना के दे रही हो आप वहां पे अपना resume में दे सकते हैं कि मुझे wordpress development आती है और मैं wordpress को यूज करते हुए किसी भी तरह की website बना लूँगा तो वह आपको एक अच्छा package दे सकते हैं wordpress और तीसरा सबसे most important और most popular जो कि आजकल चल रहा है वह फ्रीलांसिंग कि आप different platforms के उपर जाके जैसे फाइवर अप फर्क हो गया उनके उपर जाके आप क्या कर सकते हैं अपना जो है प्रफाइल बना सकते हैं और वहां पर अपने services offer कर सकते हैं different international clients को लेकिन उसके लिए जरूरी है आपको थोड़ा सा educated होना मतलब educated in sense का आपको English थोड़ी बहुत आनी चाहिए मैंने कहा रहा कि आप native होने चाहिए और बहुत फ्लिवेंट होने चाहिए English में आपको बस लिख एकिन आपने चुप लबने चीप लबने कीप एक्ष्पॲूरी जाओ इस